हमारे चैनल से जुड़े रहने के लिए यूट्यूब पर इस चैनल को सब्सक्राइब करें नूर का चांद जुक जाता जिधर रुबले उठाते महद में क्या ही चलता था इशारों पर खिलावना नूर का और हबीबी या रसूल अल्ला तेरी नसले पाट में है बच्चा बच्चा नूर का तू है आईने नूर तेरा सब घराना नूर सिदी सरकार आला हजब्रट फादल बरैली रजियलला हो ताला आनको इर्शाद फर्माते हैं अपने दूसरे कलाम में के चमक तुछ से पाते हैं सब पाने वाले मेरा दिल भी चमका दे चमकाने वाले बरसता नहीं देखकर अबरे रहमत बदों पर भी बरसादे बरसाने वाले और आगे फरमाते हैं सरकार आला हदरत के तु जिन्दा है वल्ला तु जिन्दा है वल्ला मेरे चश्म आलम से छुप जाने वाले बिगड़ा हुआ नसीब बनाते हैं खोसे पाक मुर्दों को एक पल में जिलाते हैं खोसे पाक गोसल वरा की शाने करामत तो देखिए चोरों को भी अब्दाल बनाते हैं गोसल वरा की शाने करामत तो देखिए गोसल वरा की शाने करामत तो देखिए चोरों को भी अब्दाल बनाते हैं खोसे पाक गोसल वरा कानफरंस में तश्रीफ फर्मा मुलक मिल्लत के माए नास अलमा एकराम शौरा इसलाम क्यामगाह में तश्रीफ फर्मा शेज़ादे सिराजलोलिया सूफी बासफा पीरे तरीकत सेज़ी सरकार सनदलौलमा हद्रते सूफी शाह दिलबहार सहब कि बला कादरी चिश्टी अबुलोलाई और तमामतर सिलसले से बाफ़ेज मुज़गाने दिन इस्टेज महब्बत पे तश्रीफ फर्मा पीरे तरीकत हजरते सूफी खलील मिल्लत सहब कि बला दिबर बावकार उल्माई कराम और दिगर सामई नहज़ाद परदे की याड़ में चलसा समात कर रही इसलामी रिष्टे की मा बहनों अस्सलाम अलाईकुम और रह्मत ल्लाही वर्यकाताथ अजराद राद बढ़होर की सर्जमीन पर पहली बार नाचीस तबीब आलम तबीब आपकी खिद्मत के लिए हाजिर है हमदर्दे कोम मिल्ल्ल्ल अजब माब जनाबे खासिम हुसाइन साब की बलाही जिनकी शक्सित हर इतबार से खुश्चाल है सबसे पहले मैं उनकी बारगाह में मुबारक बादी के जुमले पेश करता हूँ आईए हम और आप लल्लाह तबारक वताला से दुआ कीजिये कि अपने हबीब के सद्के में सरकार गोस आजम की इस पाकीजा महिल की सद्के में आज की इस पाकीजा गोस आजम कांफरंस में जो भी नातो मनकबत के आशार पढ़े जाएंगे इन तमाम जिकर वज़कार के वसीले से अल्ला तबारक वताला खासिम हुसैन साहब किला को बेपना तरकी की राह पे गामजन फरमाए और उनके घर में उनके कारोबार में कदम कदम के वरकतों का नुजूल फरमाए बड़ी खुशी की बात है कि जनाब कासिम साहब ने अपनी साबिका रिवायत के मताबिक बड़े तजक और इहतशाम के साथ सरकार गोसे आजम की पाकिजब महफिल के इहतमाम और इंतजाम किया है यहां आने के बाद तो कसम खुदा की ऐसा लग रहा है कि हम पढ़होर की सरजमीन पे नहीं बलके बंगलोर की सरजमीन पे बैठे हुए इसलिए कि जिस अंदाज में यह पंडाल, साउंड, खाने पीने का इंतजाम, बैठने का अहसन तरीके से एहतमाम बाहर से आने वाले लोगों के लिए तमाम तर सहुलियात फराहम कराना और सिर्फ तने तनहा अपने बल पर यह छोटा काम नहीं हो सकता है आज के इस दोर में इतना बड़ा कारनामा अंजाम देना हर किसी के बस की चीज़ नहीं है दौलत तो हर इनसान के हिस्से में आती है असरो रसूख हर इनसान के हिस्से में आता है शोहरत और तरक्टी हर इनसान के हिस्से में आता है लेकिन राह खुदा में अल्लाह और उसके रसूल की रजा के लिए बुजर्गाने दीन की बारगाह में मुहबबतों का खिराच पेश करना ये सबके हिस्से में नहीं आता है ये हमारे कासिम हुसाइन साहब के हिस्से में ये साध़त आई है अल्ला तबारक वताला उनको खुब खुब तरक़्ी अता फरमाए मुझसे पेश्टर आज के इस अजिम उश्शान प्रोग्राम के हवाले से जो काईदाना किरदार अदा कर रहे हैं काईद की हैसियत से तश्रीफ फरमा है मुहसिन इकोम मिल्ल्ल्ल आलिम नबील फाजिल जलील खतीब यहल सुन्नत एक अजिम उश्शान एदारे के लाइक उफाय कुस्ताद हजरत अल्लमा इसहाग साहब किमला दार अल्लों खोसिया यतीम खाना असनहर को कौन नहीं जानता उसी अदारे से तालुक रखने वाले मुहतरम जनाब मौलाना नसीम साहब यह सब के सब बेटे हुए हैं मेंबर नूर पे पीर तरीकत सुफी खलील उर्रह्मान साहब किमला की दुआएं हासिल हो रही है पुष्ट पनाही हासिल है हम सब को जैसा कि अल्लमा इसहाग साहब ने फरमाया के आज के इस अजिमुशान गोसे आजम कौनफरेंस की पाकिज़ा सरपरस्ती शहजादे सिराजुल उलमा सनदुल उलिया पीर तरीकत हजरते सूफी दिलबहार हसन गादरी जिश्टी अबुल उलाई साहब किमला के पाकिज़ा दस्ते मुबारक के हाथों में ये अजिमुशान बाग दोर है मैं हजरत की पाकिज़ा दुआई लेते हुए और जिन जिन शोराए किराम का तथकिरा किया है अल्लमा इसहाग साहब किमला ने चाहे वो शायर इसलाम पुद्बुद्दीन नूरी साहब किमला हो या शेहन शाहे तरंण किमला हो शाकार तरंण किमला हो मदाह रसुल महुतरम जनाब साला अर्मारवी साहब किमला हो या बललल इबागِ मदिना अनसरजा सहाब हो या फिर्कारी मजहर सहाब हो ये जितने भी शोरा एकराम آپ के धयार महबत में हाजिर आये है सबका कलाम आपको सुनना है सबकी फिक्र सबके ख्यालाद से आफजरात कुरू बरू होना है इन तमामी ओलमा शोरा शुफिया की पाकीजा चुरूमुट में जमात एहल सुननत का एक ऐसा जाबाज मुजाहिद इसलाम हाजिर आया है जिनका खिताब सुनने के लिए इस वक्त पूरा मुल्क बेचैन है मेरी मुराद मुफक्किर इसलाम शाहनशाह वसाहत और बलागत नाशिर मसलक आला हजरत जिनको दुनिया नाइब खासिय मिल्लत सभी मनसूब करती है हजरत ए अल्लमा शौयब आसिरी साहब कुला कोशामभी इलाहाबाद यूपी आपकी जाते मुक्दस आज कई सजी मुशान घुसे आजम कॉन्फरंस में तश्रीफ फर्मा हो चुकी है मिंबर नूर पे हमारे तमाम तर अहबाब मुझूद है मौतरम जनाब हाफिज अब्दूलहकीम साहब जिनको हम लोग मुखबत से बाबा कहते है और भी दिगर मौलाना क्याम अदीन साहब और दिगर सुफिया एकराम मौजूद है मौलाना क्याम साहब जी जी माशालला ये भी एक बड़े एदारे से तालुक रखते है जामया रस्विया दीगुल से आपका तालुक है माशालला ये पंडाल भी देखने में लग रहा है और बड़ी खुशी की बात है कि आज छार खंड से एकराम साउंड को हमारे कासिम साहब में बुलाया है ये जो भी ये तमामों इंतजाम आप देख रहे हैं ये अलग बात है कि हमारे कासिम साहब ने अपना जाती माल सर्फ दिया है इस पूरे प्रोग्राम को ये निकात करने में बुज़गाने दीन की महबबत में लेकिन हमारे अलमा इस हाग साहब किवला ने एक अहम रॉल अदा किया है तमाम तर उलमाए किराम को मदू करना और दिगर चीजें महया करना ये सब इनकी देख रेक में हो रहा है अल्ला तबारक वताला जमात एहल सुन्नत के ने इनकी हिवादत वर्भाई सबसे पहले मेरी गुजारिश यह होगी और वजराथ बहुत दूर कियों बैट्ए हैं अगर करीब आकर के बैठते तो बड़ा अच्छा रहता बहुत अच्छा रहता सामने आकर के बैठिये बहुत दूर बैठे हुए हैं वो सरकार खोसे आजम जिस सरकार खोसे आजम का पाकीजा कदम दुनिया के तमाम वलियों के गर्दने मुक्दस पे है आप अधरा तश्रीफ ले आए भई, हमारे कासिम साहब ने जिस कदर कुर्बानिया पेश की है आप खुद अंदाजा लगा सकते हैं कई तना बड़ा कारनामा अंजाम देना किसी के हिम्मत नहीं है लेकिन या आप सब के लिए उन्होंने ऐसा किया है जो नوجवान लोग चियर पे बैटे हुएं बापू आप लोग इधर आ जाईए चियर पे बैटने के लिए वो हमारे जो बरादराने वतन आएंगे या और भी हमारे जो अतीती लोग आएंगे उनके लिए वो सारा इंतजाम किया गया है आप खुद सोचिए वो इंतजाम आपके लिए नहीं है आपके लिए तो माशालला बहुत ऐसे जलसों में गया कि फर्ष पे बस फारमेल्टी के लिए एक फर्ष का इंतजाम कर दिया गया लेकिन यहां जमीन के उपर पुआल है फिर उसके उपर करदा है फिर उसके उपर भी लिए Colonel माशाल जाल चादर कितना अच्छा इंतजाम किया गया है उसके बावजूद पर आप बहुत दूर बैटे हैं ऐसा लग रहा है कि शायद आप लोग समर्थर वापस ले लिए अरे आजाईए इधर मुमिनों का मुमिनों की शान है मुमिनों का एक मकाम है हम सुफिया वाले हैं हम सरकार कोसे आजम वाले हैं खरीब नवास वाले हैं सरकार आला हज़रत वाले हैं मुफ्तिया आजल हिंद वाले हैं हुजूर ताजु शरीया वाले हैं आप लोग इधर उगर क्यों बैटे हैं आजाए चचा आप भी उड़ जाए सामने में अच्छा नहीं लग रहा है अरे आए आएए भाया तसवर में तेरे जननेच का मंज़र जाग जाएगा शहए तव्तिया का तेवर जाग जाएगा सजी है बजमे सरकारे मदीना, शानो, शोकत से अदब से बैटिये आकर अदब से बैटिये आकर मुकद्द जाग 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 आपकी वज़े से दो चार पाँच लोग और रहेंगे हाँ आपकी वज़े से दो चार पाँच लोग बेड़ जाएंगे अगर आप लोग उड़ जाएगा महपत में तो इन्शालला यहीं से लगेगा कि प्रोग्राम चुरू हो गया है देखिए भाई नासिम का काम है एनाउंसर का काम है कि पहले माहूल को अच्छा बना ले उसके बाद अपने महमानों को पेश करें आजा बाबू आप लोग भी कुरसी छोड़ दीजिए आजाएए कुरसी छोड़के यहां आजाएए करीब यह तीन लोग आप लोग आजाएए लगता है कि एक मत परदेश 36 गड़ एक राजस्तान से हैं जो अभी भी ताज़ा लिजल्ट आया है तीन लोग किनारे बेट गेट माशालला आजाए आएए आएए सामने में कौई भी ना बैट एट जी जी माशालला आप देखे कितना च्छा लग रहा है पीर साथ किमला बैठे हुए है सुफी साथ खलील ररह्मान साथ किमला ये जानते है हजरत हमारे वुलमा जानते है कि मजमा लाखों का हो और अगर उस मजमे में जिन्दगी नहो तो वो मजमा कबरिस्तान से कम नहीं होता है और अगर मजमा थोड़ा हो कम लोग हो उनके अंदर बैठने का सलीका हो बोलने का अंदाज हो तो मजमा लाखों पे भारी पर जा जा करें अब देखिए कितना अच्छा लग रहा है आईए हज़रे ज़रा से एक मर्तबा अब यहीं से माहूल को बेदार कर लीजिए और सभी लोग एक हाथ सरकार गोसे आजम के नाम पे दूसरा हाथ सरकार गरीब नवास के नाम पे एक हाथ सरकार आला हजरत के नाम पे और दूसरा हाथ सरकार सेद कुलशेर शाह कादरी चिश्टिर रहमतुल्लाले के नाम पे पूरा मजमा हाथ उठा कर एक मर्तबा कहे दीए अच्छा माशाललाई अभी भी बहुत सारे लोगों के हाथ ने उटा है कसम खुदा की अगर आपने बेदारी माहौल एक पैदा किया बेदारी दिखाया तो भरपूर खिद्मत करने की हम कोशिश करेंगे इंशाललाई आईए एक पत्वा और जूंके कहे दीजिए सुभान अल्लाई हम अपने उल्माई किराम जो इस्टेज महबत की जीनत बने बैठे हैं हम इन महतरम उल्माई किराम से माजरत के साथ चार में सुनों के साथ खुदारिच करनेंगे के महफिले जिक्रे नबी सच गई माशालला नाग के गुंगेंगे नगमात भी इंशालला इस से पहले के कोई शायर मकर्र आए अहले मेंबर भी कहें जुम के सुभान अल्ला माशालला अब आप हज़राद बोलिए गा सबसे पहले मैं चार मिस्रे पढ़ता हूँ है ना अब यहीं से चार मिस्रे आपकी बेदारी में अजाफा के लिए और आप जो इमतिहान गाह में बेटे हुए है हम ज़रा जायजा ले लें किस हद तक सुनने के लिए आप तयार है सुफी खलीलरामान साथ की दुआएं चाहता हूँ और भी हमारे दिगर सुफिया बेटे हुए बहुत आसान तरीन लब लेहजे में चार मिस्रे पढ़ता हूँ के हर इतदा से पहले हर इंतहा के बाद बात अगर हकीकत है तो कह दीजिए सुभानला जब भी बोलिएगा मुस्कुरा के बोलिएगा इसलिए के मुस्कुराना सरकार की सुन्नत है बेसक वक्त और इस वक्त हिंदुस्तान की हुकूमत हर चीज़ में पावंदी लगा सकती है और हिंदुस्तान की हुकूमत की दो बात छोड़िए दुनिया का कोई भी इंसान कोई भी ताकत तमाम चीजों पे पाबंदिया आये कर सकता है लेकिन मुस्कुराना सरकार की सुन्त है मुस्कुराने एक पर कोई पाबंदे नी लगा से इसमें का है तक ऐसा कोई कानून बना ही नहीं है ज़िए मुस्कुराने लगा से बसकी हम जुराने खुण के कहे दीजिए सुबाने लेला ना análध तत्बे ना Rs.– आपफिक ना नित्पी गौक अदावाई गौक अदावाई नए तत्वीर नए तत्वीर काहिभ हुसाई काहिभ हुसाई आपने जान दाल दिया चछा सुभान अल्हाँ ये जजबा देखिए ये जोश रेकिए इस उमर में इनका जोश बता रहा है के हम सैकलों पे तनहा भारी हैं मैं अर्ज़ कर रहा था के हर इंदाआ से पहले हर इंदाआ के बाद जादे नभी बलंद है जादे ख़दा के बाद अब जरा हाँ दो गडाए के चाहिए जब स्भानालाilla बहुत पहले मैंने कहा था कि गौसलवरा कोई नहीं कि खौसलवरा के बाद खाजा पिया कोई नहीं खाजा पिया के बाद सूफी वह मुव्ति हालिम उम फाजिल्ट तो है बोफ अहम्द रजा कोई नहीं яमा था के बाद वहाद वहाद सिहां एक बात कहने जा रहा हूं इंशालला आपका इमानताजा हो जाएगा हर इंता से पहले हर इंता के बाद जाते नबी पलंब है जाते खुदा के बाद अरे दुनिया में इहतराम के काबिल है जितने लोग मैं सबको मानता हूँ मगर मुस्तफा के बाद दुनिया में इहतराम के काबिल है जितने लोग मैं सबको मानता हूँ मगर मुस्तफा के बाद मैं से तो मानता हूँ मगर मुच्तफ़ा के बार हदराद आये चंद शेर के लिए मुहतरम जनाबे हाफिज उकारी अब्दुलहकीम साहब जिनका तखल्स बाबा है यह अलग बात है कि पोस्टर में बाबा का तखल्स अभी तक आया है लेकिन अब यह काम भी हो जाना चाहिए है ना माशालला बड़ी महपत करते हैं उल्मा नवास है माशालला और वैड़न इलाके के तमाम तर जलसों और मुशायरों की यह रूह साबित हो रहे हैं माशालला मैं ऐसी शक्सियत को आपके हवाले कर रहा हूँ जूमकर नारों के जरीए से माहूल भी बनाईए और कारी अब्दुलहकीम बाबा का इस्तिक्बाल भी कर लीजिए नारे तक्बीर अच्छा अब एक शक्स बोलेगा सबी लोग नारे का जवाब ने एक शक्स नारे का जवाब देगा और वो शक्स जो मदीना जाना चाहे चाहे इतना बढ़ा मजमा है बुजूर्ग हैं बच्चे हैं नौजवान हैं वुलमा हैं सब है मैं सिर्फ एक ही शक्स चाहूंगा वही शक्स हाथ उठा कर नारे का जवाब दे जो शख्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष अब इन चार मिश्रों के साथ कारी अब्दुल हकीम साथ माइक पे तश्रीफ ला रहे हैं कि हम तो कुछ देर हस भी लेते हैं वो हमेशा उदास रहता है हम तो कुछ देर हस भी लेते हैं वो हमेशा उदास रहता है अरे जिसम हिंदूस मुंता में है लेकिन दिल मुहम्मद के पास रहता है